Indian Express की डेली डिस्कशन की सीरीज़ है। सबसे पहले तो दोस्तों आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को गुरु नानक देव जी की जयंती के ऊपर ढेर सारी शुभकामनाएं। कार्तिक पूर्णिमा का भी आज दिवस है तो उसकी भी आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। ईश्वर से यही प्रार्थना रहेगी कि आप अपने मकसद में हमेशा अपने मोमेंटम को बनाए रखें, आप पूरी एनर्जी के साथ अपने कार्य में बिजी रहें और हर दिन आप कुछ ना कुछ प्रोग्रेस करते रहें। With that said, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो the most important things that we are going to discuss today, they are pertaining to the domain of international relations. आप सभी जानते हैं कि India अब ग्लोबल स्टेज के ऊपर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बन चुका है। As a result of which India के International Relations और फॉरेन पॉलिसी काफ़ी इस वक्त एक्टिव है। और UPSC में भी एक ट्रेंड देखा जा रहा है कि प्रीलिम्स में ऑल्दो एक्सप्लिसिटली International Relations का कंपोनेंट कहीं एज सच नहीं लिखा, सिर्फ इतना लिखा जाता है सिलेबस में that current affairs of national and international importance they are going to be important. But prelims में current affairs इंपॉर्टेंट डोमेन तो है ही, लेकिन उस डोमेन में से प्राइमरीली जो एक डोमिनेंस रहती है वो International Relations की रहती है। आज के न्यूज़पेपर में भी कई सारे International Relation से जुड़ी हुई चीज़ें आई हैं, तो उसको हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जाम्पल China, Japan और साउथ कोरिया, इनमें आपस में क्या खिचड़ी पक रही है, ये World Page के ऊपर आई है। एंड न्यू दिल्ली एडिशन को क्योंकि हम कवर कर रहे हैं तो वहां पर दोस्तों आजकल ऐसा थोड़ा हमें देखने को मिल रहा है कि World Page को ना कोई ऐसा पेज नंबर नहीं दिया जा रहा, ठीक है। सरप्राइजिंगली आपको वो इमीडिएटली फ्रंट पेज पे बहुत बड़ी सी एडवर्टाइजमेंट आती है, राइट। सेकंड पेज जो होता है वो World Page का है, लेकिन officially second page is something different, right. तो इसलिए World Page मैंने इसको लिखा है, अगर किसी को कंफ्यूजन आती है तो वो इस प्रकार से ढूंढ सकता है। Beijing, वॉशिंगटन, इन्होंने इनमें आपस में सैन फ्रांसिस्को समिट अभी रिसेंटली हुआ था, ठीक है। तो वो क्या हुआ है इन, यहाँ पर कि सैन फ्रांसिस्को समिट के बाद शायद एक दूसरे को हल्के में लेना शुरू कर दिया, राइट। तो वहाँ पर तो बहुत बड़ी बड़ी प्यार मोहब्बत की बातें चल रही थी, लेकिन रिसेंटली यूएस ने अपने एक मिसाइल डिस्ट्रॉयर को साउथ China सी में प्लेस किया था, राइट। इनोसेंट पैसेज ही था हालांकि, लेकिन China को इसमें आपत्ति हुई। तो मे बी यूएस देखना चाहता था कि अच्छा, बड़ी काफ़ी बातें कर ली आपने सैन फ्रांसिस्को में कि क्या आपकी करनी और कथनी में कंसिस्टेंसी है भी या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर एक फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन जो कंडक्ट किया गया यूएस और China का, उसके ऊपर क्या एक रिटेलिएशन या उसके ऊपर क्या एक रिएक्शन रहा, उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ India और यूएस के रिलेशन में आ रही है। हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसको मिस किसी भी हालत में नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर आपके साथ मैं इसको डिस्कस करूंगा, जहाँ पर हम यानी कि इंडियंस यूएस के साथ एक कल्चरल पैक्ट एग्रीमेंट, ठीक है, एक cultural property agreement, not cultural pact agreement, agreement and pact is one the same thing, cultural property agreement के ऊपर काम कर रहे हैं और बहुत जल्द उसको रोल आउट किया जा रहा है। ये क्या एग्रीमेंट है, इसकी क्या सिग्निफिकेंस हो सकती है और इससे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट निटिग्रिटीज को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे।
इसी के साथ साथ फिनलैंड रशिया को ब्लेम कर रहा है for sudden influx of immigrants, ये आखिर क्या चीज़ है। And again international relations and science and technology का मिक्सचर की एक न्यूज़ आई है जहां पर China में रिसेंटली न्यूमोनिया आउटब्रेक हुआ है। तो China में जब भी एक कहावत है वर्ल्ड हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं कि when the France sneezes the whole Europe catches cold, right. तो कोविड वायरस के बाद अब हालत ये हो गई है कि अगर अब लिटरली कोई China में, ये फिगरेटिवली नहीं है, France sneezing and Europe catching cold, ये तो चलो एक मेटाफर था, राइट, कि फ्रांस में कुछ होता है तो पूरे यूरोप में ही वो वेव का असर देखने को मिलता है। बट China में लिटरली कोई छींक मारता है अब तो पूरी दुनिया, ठीक है, इंक्लूडिंग India, काफ़ी ज़्यादा अपने टोस पे आ जाती है, so as to avoid any unforeseen circumstance, ठीक है। हेल्थ और मेडिसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से खासकर हम बहुत ज़्यादा प्रिपेयर्ड रहना चाहते हैं। पीडीएफ्स के लिए दोस्तों आपको बता चुका हूं कि CSLIVE ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करना और आने वाले दिनों में आपके ACIO एग्जाम से रिलेटेड भी मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर शेयर करता रहूँगा, बिकॉज ACIO एग्जाम जो StudyIQ स्टार्ट करने जा रहे हैं वहाँ पर मैंने ही पूरा का पूरा जनरल स्टडीज़ आपको कराना है। तो not just history but it is going to be entire general studies, history, economy, geography, polity and science and technology being the most important component, ठीक है। तो ये पांच चीज़ों को हम लगभग 20 से 30 दिनों में कंप्लीट करने वाले हैं, राइट। और ACIO में अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो CSLIVE, this is the code that you can use to get the highest discount. In case आप पहले किसी StudyIQ के कोर्स में एनरोल्ड थे और ACIO में अब एनरोल होना चाहते हैं, उस केस में you can drop me a message here at the rate H E double L double O C H A N D A N. यहाँ पर आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं ऑन टेलीग्राम। इंस्टाग्राम पर भी मैं यहाँ हूँ और इन क्यू आर कोड्स को स्कैन करके you can connect with me. Having said that, पहली न्यूज से डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करना, ठीक है। तो इसमें दोस्तों इसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो यही है कि China ने पिछले पाँच सालों में काफ़ी एग्रेशन दिखाई, राइट। स्पेशली कोविड टाइम्स में China की एग्रेशन नेक्स्ट लेवल पर थी। यहाँ तक कि कोविड आउटब्रेक को भी China के ऊपर कई बार ब्लेम कर दिया जाता है, हालांकि उसका कोई ऐसा ठोस हमें सबूत नहीं मिला, लेकिन अक्सर कहा जाता है कि शायद कोविड China का मैन मेड वायरस था जिसने कि दुनिया में एक डिसरप्शन क्रिएट करने की कोशिश की। उसके बाद China काफ़ी एग्रेसिव रहा। इवन India के साथ इसके रिलेशंस को देखें तो Galwan valley incident, north east में अरुणाचल सेक्टर में एंक्रोचमेंट्स, ये टाइम टू टाइम करता रहा है और वेस्ट को भी इसने कंटिन्यूसली आंखें दिखाई हैं। As a result of which US led western nations ने China के ऊपर कई तरह के इनडायरेक्ट सैंक्शंस लगाए, राइट। तो उन सैंक्शंस की वजह से China की इकोनॉमी का एक तरीके से गला घुट रहा है, right. Secondly, Russia Ukraine war के चलते अब रशिया भी China के ऊपर डिपेंडेंट हो रहा है and you know that war is an expensive affair, ठीक है।
ऐसी सिचुएशन में व्हाट इज हैपनिंग इज कि रशिया China के ऊपर ओवरली डिपेंडेंट हो रहा है। इवन नॉर्थ कोरिया भी कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्री नहीं है कि China का साथ दे सके, कि कंधे से कंधा मिला के उसकी हेल्प कर सके। रशिया वॉर में फंसा हुआ है, नॉर्थ कोरिया छोटा कंट्री है और पाकिस्तान का हाल आपको मालूम है, वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो China एक तरीके से ऐसे कंट्रीज को लीड कर रहा है जो उसके ऊपर डिपेंडेंट है, तो एक तरीके से पूरा बोझ ढोता हुआ वो आगे को बढ़ रहा है और वेस्ट को चैलेंज करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इस बीच उसे रियलाइज होता है कि दिस इज नॉट सस्टेनेबल और उसे अपने एग्रेसिव स्टांस को थोड़ा सा टोन डाउन करना पड़ेगा। इसी की बैकड्रॉप में रिसेंटली वो सैन फ्रांसिस्को में मीटिंग रखते हैं शी जिनपिंग और जो बाइडन, और उसमें किस तरह से ये दो कंट्रीज अपने मतभेदों को साइड पे रखते हुए पूरी दुनिया के हित के लिए और अपने दोनों कंट्रीज की जनता के हित के लिए आपस में कोलैबोरेट कर सकते हैं, इसके ऊपर वो समिट रखते हैं। और नजर आ रहा है कि China बेसिकली एक गुड बॉय बनने की कोशिश कर रहा है, राइट। इसी डेवलपमेंट को और फर्दर एनहांस करने के लिए अब China क्या कर रहा है कि एक तरफ यूएस के साथ रिलेशंस तो उसने सुधारे ही हैं, सुधारने की कोशिश कर रहा है एटलीस्ट, राइट। उसके जो रीजनल एलाइज हैं, ठीक है, इंडो पैसिफिक रीजन में जो यूएस के मोस्ट क्लोज रीजनल एलाइज हैं, जैसे कि Japan, साउथ कोरिया, राइट, ये रीजनल एलाइज जो हैं इनके साथ भी China अब अपने रिलेशंस को इम्प्रूव करने की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये क्लियरली China का डिक्लाइन इन एग्रेशन कह लीजिए या थोड़ा टोन डाउन करने की जो उसकी कोशिश और उसके एफर्ट्स हैं उसकी एक एग्जाम्पल है, ठीक है। There is one more example to this thing, right. तो 2023 इसी साल के सितंबर में China, Japan और साउथ कोरिया के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीट होती है और ये मीट साउथ कोरिया में होती है। साउथ कोरिया में there is a place called as Busan port, ठीक है। आपका होमवर्क, इसको मैप में लोकेट कीजिए। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई। इस इंपॉर्टेंट मीटिंग में ये डिसाइड किया गया कि जिस प्रकार से 2008 में इन्होंने एक मैकेनिज्म तैयार किया था जहां पर इन तीनों कंट्रीज में एनुअल समिट्स होंगे, जहां पर अलग-अलग चीज़ों को और मुद्दों को डिस्कस करके आपस में कैसे कोलैबोरेट और कोऑपरेट किया जा सकता है, ये समिट्स हुआ करते थे। तो ये समिट्स को रिवाइव करने की बात इस सितंबर 2023 की मीटिंग में की गई। मीटिंग कहाँ पर हुई ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है, मैप रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। तो ब्यूसन पोर्ट, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको ज़रूर नोट कर लेना। ये मीटिंग लगभग 100 मिनट्स में हुई थी, राइट। तो इस 100 मिनट टॉक में बेसिकली कई स्फेयर्स में किस प्रकार से China इन कंट्रीज के साथ कोऑपरेट करेगा उसके ऊपर बात की गई। प्राइमरीली जो इंपॉर्टेंट स्फेयर्स थे जहां पर कोऑपरेशन की बात की जा रही है वो थे इकोनॉमी एंड टेक्नोलॉजी। और इसी के साथ साथ इसी मीटिंग का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था कि हमें एक कॉन्क्रीट प्लान बनाना है, कम व्हाट में हमें एक एनुअल समिट अब स्टार्ट करना है और इसे एक रेगुलर अफेयर बनाना है। ये समिट्स कोविड नाइनटीन लॉकडाउन की वजह से और कुछ और कारणों की वजह से, जैसे कि China का ही एग्रेशन और यूएस के जो एफर्ट्स थे, राइट, टू put the whole world against China, उसकी वजह से ये समिट्स कहीं ना कहीं स्थगित हो गए थे। अब इन सारी चीज़ों को रिवाइव करने की बात की जा रही है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें 2008 में इंस्टीट्यूशनलाइज थी, तो now China basically wants to revive all these things. I hope ये न्यूज़ जो है आपको क्लियर हो गई है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगी साउथ कोरिया में मौजूद बुसन पोर्ट ये कहाँ पर सिचुएटेड है, इसको हमने देखना है। इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ है, इनको एक साथ पढ़ते हैं, समझते हैं और इसके बाद एक एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। और अब से मैं आपको सजेशन दोस्तों ये दूंगा कि देखो मेंस की प्रिपरेशन ना थोड़ी सी एडिक्टिव सी होती है और थोड़ी सी डिसेप्टिव भी हो जाती है कई बार, क्योंकि मेंस में हमें दिखता है अपना expression of creativity, that how beautifully we are able to introduce a particular answer, how beautifully we structure our sentences, how beautifully we can use quotes, और उससे एक अजीब सी सेटिस्फैक्शन मिलती है। लेकिन कहीं ना कहीं वो सेटिस्फैक्शन हमारे प्रीलिम्स की तैयारी को बैकफुट पे भी डालती है, क्योंकि आपने में से बहुत से एस्पिरेंट्स I know उनका ये क्लेम होगा कि यार मेंस हम संभाल लेंगे, बस प्री किसी तरह क्लियर हो जाए। दोस्तों एक्चुअली प्री क्लियर करोगे तभी मेंस लिखने का फायदा है। तो आपका जितना मर्जी आंसर राइटिंग हो, जितना ब्यूटीफुली आप आंसर लिख रहे हैं या ऐसे लिख रहे हैं, उसका ज़्यादा फायदा नहीं होगा अगर आपका प्री ना क्लियर हो, ठीक है। तो अब मैं सजेस्ट करूंगा कि अब एमसीक्यूज की प्रैक्टिस को थोड़ा सा टोन अप कर दो, ठीक है। Pull up your socks to practice more MCQs, right, related to general studies so that you can perform really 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 well in your exam, ठीक है। तो <clears throat> देखो ये ना मतलब ये खिलवाड़ करने वाली बात हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा हुआ कि बड़ी ना छोटे बच्चों की तरह लड़ रहे हैं यूएस और China, ठीक है। तो अभी यूएस China आप मान लो क्लास के दो बच्चे हैं और दोनों में पूरी क्लास को पता है और पूरे स्कूल को पता है कि यूएस और China, ठीक है, इनके नाम भी रख लेते हैं बच्चों के। एक बच्चा जो बाइडन के नाम से है, दिखने में थोड़ा बूढ़ा लगता है पर है बच्चा ही, ठीक है। दूसरा बच्चा शी जिनपिंग के नाम से है, ठीक है। तो गोलू मटोलू सा शी जिनपिंग हमारा, राइट। तो शी जिनपिंग क्योंकि थोड़ा गोलू मटोलू है, थोड़ा सा अच्छा खासा वजनदार उसका <laughs> शरीर है, तो इसलिए थोड़ा सा बुली हो रहा है वो, ठीक है। तो दूसरे छोटे छोटे बच्चों को परेशान कर रहे हैं। अब जो बाइडन भी है तो बुली ही, ठीक है, वो भी ऐसे छोड़ता नहीं है, वो भी बुली करता है। गाजा में रहने वाले बच्चों को या और दुनिया के बच्चों को उसने पास्ट में भी कई बार बुली कर रखा है। लेकिन जब ये शी जिनपिंग किसी को बुली करता है तो तब उसको ज़्यादा तकलीफ होती है, ठीक है। या शी जिनपिंग का एक फ्रेंड व्लादिमीर पुतिन किसी बच्चे को तंग करता है, ठीक है, तो तब उसको जो बाइडन को ज़्यादा तकलीफ होती है। ये एनालॉजी बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पर ऐसा हुआ कि शी जिनपिंग ऐसे तंग कर रहा था तो बाइडन ने अपने बाकी फ्रेंड्स के साथ मिलकर कहा कि हम इसको कट ऑफ करते हैं, इससे बात नहीं करेंगे। तो ऐसा देखने को मिला कि शी जिनपिंग को पता लगा कि यार मैं स्कूल के एनुअल फंक्शंस हो रहे हैं, एक उसमें अवार्ड्स मिल रहे हैं, सभी बच्चे आपस में बातचीत कर रहे हैं, खेल कूद रहे हैं, मुझे कहीं ना कहीं आइसोलेट कर रखा है, ऐसे तो काम बनेगा नहीं। तो ये कहता है कि चलो यार इसके साथ थोड़ा रिलेशन सुधारते हैं। तो ये कहते हैं कि चला जा, हमारे स्कूल की कैंटीन के पीछे एक जगह है जिसका नाम है सैन फ्रांसिस्को, ठीक है, वहाँ पर हम एक समिट रखते हैं और वहाँ पर थोड़ा सा जो तू कहेगा ना जूस, जो तेरी मर्जी का जूस होगा वो तेरे को मैं पिलाता हूँ। तो उसने कहा कि यार सैन फ्रांसिस्को तो मेरा इलाका है, मेरे फ्रेंड्स वहाँ पर अक्सर मिलते हैं और वहाँ पे वो हमारा ही अड्डा है एक तरीके से, तो ठीक है तू अप, अपनी मर्जी, मेरी मर्जी का जूस पिला देना, तुझे जो खाना होगा वो मैं वहाँ पे खिला दूंगा। दोनों की अच्छी खासी बात हो गई, बहुत प्यार और भाईचारा रहा। इसके बाद जो बाइडन एक बच्चे की तरह सोच रहा है यार ये बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करके गया है, ये अब अपनी एक टेरिटरी है इसकी, ठीक है, इसकी क्लास में ना इसने नाइन बेंचेस को नाइन डैश लाइन की तरह एक जगह पे सेट करके रखा हुआ है और कोई भी आता है तो इसको बड़ी चिढ़ मचती है, जबकि वो एरिया सभी का है, सार्वजनिक है वो तो, ठीक है, क्लेम गलत कर रहा है। तो इसने कहा कि क्यों ना इसको मैं चेक करूं कि क्या जो इसके मुंह के ऊपर है क्या मन में भी वही चीज़ है। तो ये क्या कहता है, ये freedom of navigation operation conduct करते हैं। फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन को आप मॉडर्न फॉर्म ऑफ अश्वमेध यज्ञ कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है, काफी हैवी बात बता रहा हूं पर ये समझना, this is like modern form of Ashwamedha Yagya. इसमें क्या होता है कि जैसे China ने इलीगली नाइन डैश लाइन क्रिएट करके in the South China Sea अपना क्लेम उस समुद्र के उस एरिया के ऊपर बनाने की कोशिश की है, जबकि 2016 में International Court of Arbitration, please note this down, in 2016 International Court of Arbitration ने नाइन डैश लाइन को इलीगल घोषित कर दिया था और China के क्लेम्स को भी इलीगल घोषित कर दिया था। China उस आर्बिट्रेशन की आउटकम और उसके वर्डिक्ट को एक्सेप्ट नहीं करता, इसलिए बहुत ही एग्रेसिव रहता है and it is treating the area and territory under nine dash line as its own. लेकिन क्योंकि इंटरनेशनल लॉ और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन इसने रूलिंग अपनी दे रखी है, तो अगर यूएस या कोई और कंट्री उस एरिया से गुजरेगा तो वो कोई अंतरराष्ट्रीय कानून का उल्लंघन नहीं कर रहे। इंडिविजुअली China के साथ कन्फ्रंटेशन जरूर हो सकती है, but as such they are not violating any kind of international law और इंटरनेशनल रेगुलेशन। तो यहां पर इन्होंने नाइन डैश लाइन के अंदर एनक्रोचमेंट समझ लीजिए कि, ठीक है, to challenge and to see कि China किस तरह से रिएक्ट करता है। China ने स्टार्कली या बहुत ही शार्पली रिएक्ट किया and we can see that इन्होंने बेसिकली जो यूएस के सेवेंथ फ्लीट का ये मिसाइल डिस्ट्रॉयर जिसका नाम हॉपर था, ठीक है, हॉपर नाम के इस मिसाइल डिस्ट्रॉयर को प्लेस किया था, तो इसको वहां से खदेड़ दिया था, ठीक है। तो ये बेसिकली सिचुएशन और ये डेवलपमेंट हुई है। अब इसमें से फाइन पॉइंट्स जो हमें निकालने हैं वो क्या है। सबसे पहले मिसाइल डिस्ट्रॉयर का नाम, ऐसी चीजें यार एसीआईओ एग्जाम जो लोग तैयारी कर रहे हैं ना उसमें भी पूछी जाती हैं। तो बहुत से लोगों का ये सवाल आ रहा था पिछले कई दिनों में कि सर आपकी ये सीरीज क्या ये एसीआईओ में हेल्प करेगी या नहीं, ठीक है, तो डेफिनेटली करेगी, ठीक है। And in coming days you will see, ठीक है, प्रीलिम्स भी पास आ रहा है, एसीआईओ भी आने वाला है, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यूज हैं। प्रीलिम्स में डेप्थ ज़्यादा चाहिए, एसीआईओ में डेप्थ नहीं चाहिए, बट यस फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन तब भी चाहिए। तो हम अपने क्वेश्चंस को, हम अपने आर्टिकल्स को और उसमें दी गई इन्फॉर्मेशन को उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए भी हम थोड़ा ओरिएंट करेंगे। वन सेकेंड गाइस, ठीक है, तो हॉपर नाम जरूर याद रखना, ठीक है। Freedom of navigation operations, I am very sure आपको क्लियर हो गया कि क्या होता है, ठीक है। कोई एरिया जब इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से इट्स ओपन एंड फ्री, तो वहां पे एक कंट्री अपनी कुछ नेवल ऑपरेशंस कंडक्ट करेगा। नेवल ऑपरेशंस में ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई अटैक हो रहा है या कोई प्रॉब्लम हो रही है, एक इनोसेंट पैसेज, ठीक है, एक इनोसेंट पैसेज यानी कि without having any intention to attack some territory, वो आराम से गुजरते हैं, ठीक है, क्योंकि उधर से ये क्रॉसिंग हो सकती है क्योंकि वो इंटरनेशनल वाटर्स है, राइट। अब उसमें अगर कोई कन्फ्रंट करता है, कोई चैलेंज करता है, इसका मतलब वो अपनी टेरिटरी क्लेम कर रहा है, फिर दोनों में डिसाइड होगा कि क्या चीज़ क्या है, ठीक है। और इसमें अल्टीमेटली आउटकम ये निकला है कि यूएस ने चैलेंज किया, China ने उसको खदेड़ दिया। कन्फ्रंटेशन दोनों ही कंट्रीज नहीं चाहते, लेकिन हाँ बात वही है कि everything is back to square one as far as territorial disputes around South China Sea is concern, ठीक है। और यूएस के ऊपर China ने, China देखो अब क्या कर रहा है, China एक तरफ समिट्स कंडक्ट करवा रहा है यूएस के साथ एंड उसके अलायंस के साथ, दूसरी तरफ रीजन में वो यूएस की ही स्ट्रैटेजी अब अप्लाई करने की कोशिश कर रहा है। जैसे यूएस ने अपने वेस्टर्न अलायंस को, European nations, Canada etcetera other countries को क्या किया, उन्होंने उनको ये समझाया, ये प्रतीत करवाया कि China एक सिक्योरिटी रिस्क है, ठीक है, एक एक सिक्योरिटी रिस्क क्रिएटर है। उसी तरह से China अब अपने रीजन में बाकी कंट्रीज को including Japan and South Korea, उनको भी ये बता रहे हैं कि ये यूएस जो है ये रिस्क क्रिएटर है, जानबूझ के, वही बात है, जानबूझ के पोक कर रहा है, राइट, जिससे कि कन्फ्रंटेशन होगी, खुद तो चला जाएगा वापस अपने देश, हमारा रीजन इंस्टेबल हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम कवर करेंगे third eye angle, this is very important to cover, ठीक है। साउथ चाइना सी आखिर इतनी इंपॉर्टेंट है क्यों, why is South China Sea so important, right. Secondly mains की तैयारी नो डाउट मैं आप सभी को यही सजेस्ट कर रहा हूं कि आप थोड़ी देर के लिए होल्ड पर रख सकते हैं, बट स्टिल मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कोई भी क्वेश्चन ऐसे डिस्प्यूट पर आता है तो importance of South China Sea अगर आप कुछ पॉइंट्स में बता पाएं और हर पॉइंट को जस्टिफाई कर पाएं, so that will basically help you to secure some extra marks, right. So इसमें सिग्निफिकेंस अगर बतानी है तो most important significance economic significance यहाँ पर रहने वाली है। नो डाउट स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस है because strategically South China Sea, specially the portion of this nine dash line, nine dash line सबको पता है ना, नाइन डैश लाइन क्या है, साउथ चाइना सी के एक पोर्शन को अपना दिखाने के लिए China ने एक मैप रिलीज किया था, उस मैप में ये इमेजिनरी लाइंस, आपको पता है समुद्र के ऊपर ऐसे लाइंस दिखती नहीं है, ठीक है, लेकिन ये इमेजिनरी लाइंस उसने बताई to lay its claim over some strategic islands of South China Sea such as Paracel Islands, Scarborough Shoal and Spratly Islands. ठीक है, इनके ऊपर अपना क्लेम ले करने के लिए नाइन डैश लाइन बनाई। साउथ चाइना सी 2016 की जो डाटा हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है, this is from the time when I used to prepare for the exam, तो उस डाटा के हिसाब से 3.37 ट्रिलियन डॉलर का ट्रेड साउथ चाइना सी से पास होता है, जिसकी वजह से 3.37 ट्रिलियन डॉलर आप समझ सकते हैं India की जीडीपी जरा बताना मुझे कोई कमेंट्स में कि कितनी है, और हम 5 ट्रिलियन डॉलर की एस्पिरेशन रख रहे हैं, ठीक है, ये India की जीडीपी से ज्यादा है, दिस 3.37 ट्रिलियन डॉलर एटलीस्ट 2016 में जो हमारी जीडीपी का लेवल था उससे ज्यादा, उससे काफी ज्यादा था। और आज की डेट में आज क्या है, 2023 चल रहा है, तो ये ट्रेड की वैल्यू इंक्रीज ही हुई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक पूरे मतलब वर्ल्ड की टॉप फाइव इकोनॉमीज में आने वाले कंट्रीज की जीडीपी से अगर ये ज़्यादा ट्रेड यहाँ से पास हो रहा है तो you can understand the significance of South China Sea in matters of international trade, global trade, right. इसी के साथ साथ एक Centre for Strategic and International Studies, ये एक इंस्टीट्यूशन है, इन्होंने एक स्टडी की थी, ठीक है। अब ये आपके ऊपर है कि मेंस के आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो इन्फॉर्मेशन याद रहती है, रिटेन रहती है, आप उस हिसाब से साउथ चाइना सी की सिग्निफिकेंस को बताने के लिए यूज कर सकते हैं। एक तो है 3.37 ट्रिलियन डॉलर एज ऑफ 2016, दूसरा है कि ये देखो 80, 70, 60 एंड 1/3, राइट, 80, 70, 60 एंड 1/3, ये फिगर्स हैं। 80%, 70%, 60%, ठीक है, एंड 1/3, राइट। तो 80% जो ग्लोबल ट्रेड होता है वो होता है वाया ओशंस, ठीक है, 80% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड जो है वो होता है वाया ओशंस। उसके बाद हमने क्या देखा था, that seven, eighty percent by volume and 70% by value, ठीक है। 60% इस ग्लोबल ट्रेड का जो है वो एशिया में होता है, और इसी ग्लोबल ट्रेड का 1/3 जो है वो कहाँ से हो रहा है, साउथ चाइना सी से, ठीक है। 1/3 of the global shipping is being conducted by, uh, conducted from South China Sea, ठीक है। तो ये भी अपने आप में साउथ चाइना सी की सिग्निफिकेंस बता रहा है। इसी के साथ साथ एक और सिग्निफिकेंस है कि मिनरल रिसोर्सेज एंड फिशरीज ये यहाँ पे काफ़ी रिच हैं, that can support livelihood of millions of people. And क्योंकि China की एक काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन है, बड़ा देश है, हाईली पॉपुलेटेड है, तो उसके लिए ऐसे रिसोर्सेज भी काफ़ी क्रूशल हो जाते हैं, ठीक है। And not just China, in fact most of the Asian countries are densely populated. Even the Southeast Asian nations that are present near South China Sea, they are also quite densely populated, ठीक है। अब इसमें जो कंटेंशन है, ठीक है, ये स्प्रैटली आइलैंड, पैरासेल आइलैंड, इसी के साथ साथ दो और आइलैंड है जिनके बारे में आपने शायद कम सोचा हो, ठीक है। These are Pratas island and Natuna islands, right. Scarborough Shoal भी आपको पिछली फिगर में दिखा दिया है। तो नटूना, Pratas, Spratly, Paracel and Scarborough Shoal, ये आइलैंड्स हैं जिनको लेकर अक्सर डिस्प्यूट रहता है between several countries like China, Philippines, Vietnam etcetera. ठीक है, तो इसमें इन आइलैंड्स की लोकेशन जाननी ज़रूरी है। ठीक है, खासकर ये जो अन थोड़े से लेस नोन आइलैंड्स है ना, इन पर अगर आप थोड़ा सा प्रिपेयर कर लेते हैं तो बुरे वक्त में इंफॉर्मेशन काम आ सकती है। जैसे कि नटूना आइलैंड्स आप यहाँ पर देख सकते हो कि साउथ चाइना सी के सदर्न टिप में मलेशिया से थोड़ा सा नॉर्थ, ठीक है, सिंगापुर मलेशिया से थोड़ा सा नॉर्थ यहाँ पर मौजूद है, राइट। एंड नटूना आइलैंड्स जो है, ये नटूना आइलैंड्स है एंड प्राटा आइलैंड्स यहाँ पर है। ठीक है, प्राटा आइलैंड्स आप देख सकते हैं कि हांगकांग से साउथ ईस्ट की तरफ, ताइवान से साउथ वेस्ट की तरफ, एंड ये ल्यूजोन आइलैंड फिलीपींस का पार्ट है तो इसके नॉर्थ में ये लाई करता है। ठीक है, तो ये relative location on the map, it is important for you to know this, right. इसी के साथ साथ China, it is China basically Paracel और स्प्रैटली में सबसे ज्यादा एक्टिव है और इन दोनों आइलैंड्स में ये क्या कर रहा है, आर्टिफिशियल ड्रेजिंग और आइलैंड बिल्डिंग करता जा रहा है, जिसकी मदद से इसका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव यही है कि अपनी टेरिटोरियल सी की जो बेसलाइन है उसको एक्सटेंड कर दे और उस एक्सटेंशन की वजह से UN clause, United Nation Convention on Law of Sea के हिसाब से जो लेजिटिमेट टेरिटरीज की बनती है उसको एक्सपैंड कर सके। जिनको नहीं पता UN clause, United Nation Convention on Law of Sea, उनको मैं बता दूं that this is related to your static term. आप ज्योग्राफी में और International Relations की क्लासेस में इसे कवर करते हैं। ठीक है, और तभी वही बात है कि अगर आपने current affairs के ऊपर एक मजबूत ग्रिप बनानी है, it is very important that you have a strong grip over your static part as well. अगर किसी के स्टैटिक वीक है और वो current affairs के पीछे भाग रहा है, I am sorry to say, but आप दीवार को धक्का दे रहे हो, वो वहीं खड़ी रहेगी, आपके पसीने छूटेंगे, वो तस से मस नहीं होगी। अगर आपने उस दीवार को भेदना है, you need a sledge hammer, वो स्लेज हैमर आपका स्टैटिक पार्ट है। ठीक है, तो this is the significance, I hope you understand and from now on you will not underestimate the power of static portion. इसका आंसर बताइए, Pratas islands often seen in news are closest to which of the following islands और places? Hong Kong, Taiwan, Philippines, Malaysia. Now this is one such question जो ACIO एग्जाम में भी पूछा जा सकता है और UPSC प्रीलिम्स में भी आ सकता है, क्योंकि ये न्यूज में चल रही है सारी चीजें, राइट। हमने थर्ड आई एंगल थोड़ा एक्स्ट्रापोलेट किया and we have to do it because you need to understand that newspaper सब कुछ नहीं होता, न्यूज़पेपर के बियॉन्ड जाना पड़ता है। And that is the beauty of this particular series क्या Indian Express newspaper को हम अपना बेस बनाकर इंपॉर्टेंट ऑनगोइंग current affairs को ना केवल समझते हैं, लेकिन उनसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो एक्स्ट्रा चीजें हमें पता होनी चाहिए आपके साथ वो भी शेयर की जाती हैं। ठीक है, तो Hong Kong, Taiwan, Philippines and Malaysia में से जिसके सबसे क्लोजेस्ट है ये, दैट इज हांगकांग। ठीक है, ACIO स्टूडेंट्स आपको भी इंफॉर्मेशन दे दूं थोड़ी सी, ये इंफॉर्मेशन आपके थोड़ा काम आ सकती है। ठीक है, if you draw perpendicular lines to Pratas islands, right, Taiwan, Hong Kong and यहाँ से राइट। तो हांगकांग से महज 320 किलोमीटर की दूरी पे है, ताइवान से 410, और ये ल्यूजोन आइलैंड से जो प्राटा आइलैंड्स का डिस्टेंस है ये लगभग 490 किलोमीटर की दूरी पे है, ठीक है। तो प्राटा आइलैंड्स साउथ चाइना सी में डिस्प्यूटेड हैं एंड ये इसकी दूरी है। ऐसा क्वेश्चन ACIO में पूछा जा सकता है, ठीक है। सो जीएस वाले बच्चों, हम ACIO में और भी इसकी डिस्कशन करेंगे। जिसने एनरोल अभी तक नहीं किया कर लेना, कल से क्लासेस स्टार्ट हैं, कल से I will be taking classes, I will be starting with GS portion, ठीक है। आई होप ओरिएंटेशन सबने ले लिए। और UPSC में देखो इंटीग्रेटेड और कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी करनी बहुत ज़रूरी है। आप में से बहुत से लोग पिछले 8-10 महीनों से प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं, सो अब समय है कंसोलिडेट करने का। और बहुत से लोग अभी भी सोच रहे हैं कि हम कब तैयारी करें, किस ईयर को टारगेट करें, कैसे करें। तो सबसे पहले तो जो स्क्रैच से तैयारी शुरू कर रहे हैं उनको मैं बोलूँगा कि टारगेट 2025 एंड फॉर 2025 StudyIQ ने कोर्स स्टार्ट किया है, हमारा बैच शुरू हुआ है UPSC IAS के लिए P2I GS batch 4। इस बैच में अभी रिसेंटली सैटरडे को मैंने ओरिएंटेशन क्लास ली थी, ठीक है। उस ओरिएंटेशन में जो एग्जाम को लेकर कई गलत फहमियां होती हैं और एग्जाम की अप्रोच को लेकर जो स्टार्टिंग में ही बच्चे बहुत ब्लंडर्स कर देते हैं, उसके बारे में मैंने समझाया था। Now it was very important that you attended that live session, मतलब लाइव लगाते तो अच्छा रहता, लेकिन कोई बात नहीं। आप अगर आज भी इस कोर्स में एनरोल करते हैं तो कुछ नहीं बिगड़ा, अभी वो ओरिएंटेशन क्लास आपकी उसकी रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। और आज हमने GS1 पेपर की डिस्कशन की थी, अगेन उसकी भी आप रिकॉर्डिंग ले सकते हैं एंड सब्सिक्वेंट क्लासेस आप लाइव लगा सकते हैं। अभी तक हमने कोई ऐसा बहुत हाई फाई और बहुत हैवी कंपोनेंट कुछ स्टार्ट नहीं किया, so still there is time, right. So CSLIVE code लगाने से आपको इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, आपको बारह हज़ार रुपये की छूट मिलेगी, क्योंकि 37,000 की जगह ये सिर्फ चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये पूरा कोर्स मिल जाएगा। तो जल्दी इसमें एनरोल करो क्योंकि इसमें पूरा का पूरा syllabus that will be completed by October 2024. So you will be having sufficient time for your mains answer writing practice, uh, MCQ revision and many other things. इस कोर्स में आपको मेंटरशिप भी दी जा रही है, which is a very crucial component of this course, जहां पर मेंटरशिप का नंबर आपके साथ शेयर कर दिया जाता है। सो वी अंडरस्टैंड कि UPSC तैयारी में कई बार डाउट्स आते हैं कि मैं कौन सी बुक फॉलो करूं, मेरी फ्रेंड ये बुक फॉलो कर रही है, मुझे क्या यही बुक फॉलो करनी चाहिए, मुझे कुछ और करना चाहिए। And every candidate is unique. So आपकी कंडीशंस के हिसाब से, आपके सर्कमस्टांसेस और आपकी कैपेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए these mentors will guide you best, right, जिससे कि फर्स्ट अटेम्प्ट में you are able to ace this exam. And as far as test series, crash course is concerned, इस कोर्स का नाम P2I है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू, जिसका मतलब ये है कि पूरी स्टेज में जो भी आपको चाहिए वो आपको मिलेगा, चाहे वो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स हो, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज हो, मेंस का क्रैश कोर्स या मेंस की टेस्ट सीरीज हो, everything will be provided to you. Having said that, आगे बढ़ते हैं। And SIP plus, this is another course, this is for 2024। तो जो प्रीलिम्स को टारगेट करने वाले लोग, बेसिकली एवरीवन जो अभी तक पढ़ाई कर रहे थे, अब समय है कि प्रीलिम्स की तरफ अपनी ओरिएंटेशन कर दो, कंसोलिडेट कर दो।
तो इस कोर्स की मदद से पूरा सिलेबस रिवाइज होगा, इसमें टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, राइट, एंड डाउनलोडेबल पीडीएफ्स की मदद से आप इफेक्टिव और क्विक रिवीजन भी कर सकते हैं। इसी क्लासेस फोर्थ दिसंबर से स्टार्ट हो रही है। I will be there in this course and it is going to start at five P M, ठीक है, फाइव पी एम इसका टाइम रहेगा, right. So CSLIVE code से ये कोर्स भी आप seven thousand four ninety nine में ले सकते हैं। आगे चलते हैं, अब India और यूएस की बात करते हैं। देखो हमने कितने International Relations चल रहे हैं, right, China, Japan and South Korea, US and China, now US and India. इनमें क्या चल रहा है? इनमें यार एक्चुअली एक कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट को लेकर बात चल रही है। काफी देर से over a period of two years ये डेवलपमेंट्स चलती जा रही हैं। एंड रिसेंटली आप सबको याद होगा हमने बहुत ही एक्सटेंसिवली कवर किया था the state visit by honourable prime minister to US, जो जून जुलाई में कंडक्ट हुई थी, और वहां पर किस प्रकार से एक फिलिप फिलिप या एक कह लीजिए कि एक बूस्ट मिला था between technological collaborations and cooperation between India and US, ठीक है। तो इसी तरह से India एंड यूएस अभी क्या कर रहे हैं, ये स्टोलन एंटिक्विटीज के रिटर्न के लिए एक एग्रीमेंट को साइन कर रहे हैं। Do you people understand what is stolen antiquity? ठीक है, this is an this is not an example, ठीक है, ये तो लूट का माल अब ले गए तो ले गए, ऐसे तो रिटर्न करेंगे नहीं, बट ऐसा होता है कि हमारी बेशकीमती चीज़ें हमारे म्यूजियम्स, आर्ट गैलरीज और बहुत सी जगहों पे पड़ी हुई हैं। तो ऋतिक रोशन खुद को पूरा वाइट पेंट करके हमारे अलग अलग आर्ट गैलरीज में जाके हमारे कुछ इंपॉर्टेंट हीरे जवाहरात चोरी कर लेते हैं और इंटरनेशनल ब्लैक मार्केट में उसको सेल कर देते हैं, ठीक है। देखिए ना Dhoom two, I think it's Dhoom, हाँ धूम टू थी, ठीक है, ऋतिक रोशन ने जैसे किया था सिमिलर टू दैट। तो उसमें एंटिक्विटीज को चोरी करके, वैसे उस मूवी में ना उसने वो चीज़ें चोरी करता था जिसे बेचा नहीं जा सकता था, क्योंकि जो भी बेचेगा वो पकड़ा जाएगा, ठीक है, वो फिर प्रॉब्लम होती थी, राइट। लेकिन बहुत सी antiquities including painting and many other things ये चोरी हो जाती हैं, अलग अलग कंट्रीज तक पहुंच जाती हैं। तो इसमें अभी के प्रोसेस में क्या होता है that India has to prove कि ये चीज़ हमारी है, और उसके प्रूफ करने के बाद ही वो चीज़ को रिटर्न किया जा सकता है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है। लेकिन इस एग्रीमेंट के बाद क्या होगा कि ये जो प्रूफ करने का बर्डन है ये हट जाएगा एंड यूएस ऑटोमेटिकली India के लिए रिटर्न ऑफर करेगा कि हाँ जी ये हमारे पास ये एंटिक्विटी कहीं से आ गई, ठीक है, हमारी एफबीआई हमारी एजेंसीज ने पता करा लिया कि ये चोरी हुई थी और हमें पता है कि आपके कंट्री से चोरी हुई थी, तो हम ऑफर कर रहे हैं, आप लेके जाना चाहते हैं वापस। तो ये सिचुएशन यहाँ पर होने जा रही है, ठीक है। अब इसमें कुछ चीज़ें समझनी है, राइट। सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि 2014 से लेकर अब तक ऐसे 400 बेशकीमती एंटिक्विटीज हमारी हैं जो हम अलग अलग कंट्री से वापस लेके आ चुके हैं। This is as per one of the government data, ठीक है। तो ये हमारे देश की ही संपत्ति है and it's good thing that India is on its toes to bring it back. इसी के साथ साथ इसमें बेसिकली आपको मैंने प्रोसेस वैसे समझा दिया है कि इसमें कुछ हाई फाई नहीं है, वही बात है कि यूएस जो है अपने बॉर्डर्स पर काफ़ी एक्टिव रहता है, ठीक है। तो कोई भी ऐसी चीज़ जनरली खुले आम तो लेके आएगा नहीं कोई, एयरपोर्ट पे ऐसे कोई चोरी हुई हुई पेंटिंग है तो ऐसे पकड़ के तो लेके जाएगा नहीं कि हाँ जी हट जाओ, ये पेंटिंग ये अंडर सेवन के जी है, कैबिन बैग में फिट करके मैं लेके जा सकता हूँ तो अलाउ मी, ऐसा नहीं होता, राइट। तो यूएस जो है एक्टिव है, स्मगल्ड गुड की तरह आएगा, तो कोई भी ऐसा स्मगल्ड गुड जो भी यूएस इंटरसेप्ट करेगा उसको वो वापस रिपेट्रिएट कर देगा, and this repatriation process is going to be quite simpler. अभी के प्रोसेस में कुछ ग्लिचेस या कुछ हिकअप्स आते हैं या बॉटलनेक्स हैं। सबसे पहला और सबसे पेनिंग पॉइंट जो है वो यही है कि बर्डन ऑफ प्रोवेनेंस, ठीक है। This burden of provenance, this basically means कि India को ये प्रूव करना पड़ता है, right, through proper documents and verification process कि ये जो चोरी हुई चीज़ है ये हमारी है। तो इसमें एफ आई आर, ठीक है, जब चोरी हुई थी तो आपने एफ आई आर लिखवाई थी क्या, राइट, वो चीज़ें and further many other documents इनको एनालिसिस करके इसको भेजना पड़ता है, दिखाना पड़ता है यूएस को, ठीक है। और इस पूरे के पूरे प्रोसेस में Archaeological Survey of India plays an important role. And note this down, ACIO students and UPSC as well, इसको नोट कर लो, Archaeological Survey of India is the custodian of all antiquities in India, ठीक है। ये स्टेटमेंट आती है तो आप इसको ट्रू मानेंगे। माइनर एक्सेप्शंस हो सकती हैं बट लार्जली ये आपको पता है UPSC में, ठीक है, एक्सेप्शन पर जब सवाल आता है तो वो पता लग जाता है कि किस कॉन्टेक्स्ट में पूछना चाह रहा है, but yes, Archaeological Survey of India in general is the custodian of all antiquities in India, इसलिए यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स और वेरिफिकेशन प्रोसेस में इसका काफी इंपॉर्टेंट रोल रहता है, राइट। इसके बाद एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे की एक टीम होस्ट कंट्री में जाएगी, यानी कि इस केस में यूएस में जाती है, before this agreement coming into picture, वहां पर जाकर वो ऑब्जेक्ट्स को वेरीफाई करेगी, ठीक है, उसके वेयर एंड टीयर मार्क्स देखेगी, उसके आइकोनोग्राफी को देखेगी, and accordingly it will establish that yes this particular antiquity belongs to us, right, so you better return us, right. और इसमें अभी के प्रोसेस में देयर इज अ लिमिटेशन कि इसमें इतना समय लग जाता है और टाइम लिमिट भी नहीं दे रखा कोई, there is no time frame के पकड़े जाने के बाद, आइडेंटिफाई करने के बाद कितनी देर में आप ये पूरी की पूरी चीज रिटर्न कर सकते हैं, राइट। तो ये काफी बड़ी प्रॉब्लम लोगों को और हमारे पूरे इस प्रोसेस में हम देखने को मिलती है। Now the drawback of this agreement that we are going to sign with US is कि ये टाइम लिमिट शायद इस एग्रीमेंट में भी अभी इसके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं है और होने भी नहीं वाली, क्योंकि यूएस ने और भी बहुत से कंट्रीज के साथ सिमिलर एग्रीमेंट साइन कर रखी है, उसी के टेम्पलेट को India के लिए यूज किया जा रहा है बाय यूएस, और उन एग्रीमेंट्स में भी टाइम लिमिट के ऊपर वो साइलेंट है। हो सकता है कि India का प्रोएक्टिविज्म अब यहाँ पर इस टाइम लिमिट की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सके and we give a time limit in this agreement, but as of now इसके संकेत अभी कम ही लग रहे हैं, ठीक है। तो एएसआई की से रिलेटेड एक थोड़ा सा थर्ड आई चीज, थोड़ा सा एडिशनल फैक्ट कि अभी रिसेंटली ना ये एएसआई की टीम सिंगापुर गई थी, घूमने नहीं गए थे, ठीक है, स्पा वगैरह में अपनी सेवा करवाने नहीं गए थे, ये क्या गए थे, चोला एम्पायर के समय के कुछ ब्रोंज आर्टिफैक्ट्स चोरी हो गए थे और सिंगापुर में जाके वो पाए गए थे, ठीक है। तो 1414 ऑब्जेक्ट्स इनको वेरीफाई करना था, राइट, और प्रूव करना था कि India के हैं और इसको वापस लाने के पूरे प्रोसीजर में यही भसड़ के लिए ये सिंगापुर में गए थे, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है, and this is a problem जो हमारे आर्टिफैक्ट्स की चोरी हो जाती है, राइट। अब यूएस क्या बहुत अच्छा कंट्री है? यार लग तो रहा है कि है, इतना भी बुरा नहीं है, क्योंकि पिछले 20 सालों में इसने 20,000 ऑब्जेक्ट्स 40 से ज़्यादा कंट्रीज को रिटर्न कर दिए हैं। ऐसा नहीं है कि कोहिनूर दबोच लिया तो दबोच लिया, ऐसा नहीं है। एटलीस्ट यूके से तो थोड़ा बेटर ही लग रहा है यार। आजकल यूके का नाम जब भी आता है ना, मेरे को वो 70 घंटे वाली कमेंट याद आ जाता है, और जो खून उबलता है उसको याद करके माय गॉड भाई क्या ही बोले, राइट। 70 घंटे ठीक है, अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो 70 आवर्स स्टडी तो ठीक है यार, समझ आता है कि 10 घंटा डेली आप पढ़ाई करें मंडे टू संडे। हाँ, उसमें संडे भी ऐसा कुछ नहीं होता, थोड़ा थोड़ा 2 हफ्ते के गैप के बाद बीच में थोड़ा सा अपने लिए कुछ मनोरंजन का भी कार्यक्रम रखें ताकि आपकी मेंटल हेल्थ स्ट्रांग रहे, राइट। बट वो तो अजीब ही कमेंट था यार। चलो coming back before I lose my temper over that stupid remark by apparently stupid person जो मेंटल हेल्थ की वैल्यू को ही नहीं समझ रहे, ठीक है। Mental health is necessary, mental health strong रहती है तो इंसान की एफिशिएंसी भी रहती है। ऐसे किसी को ज़्यादा ओवरबर्डन या ज़्यादा ऐसे घिस दोगे तो यार वही चिड़चिड़ा सा रहेगा वो, फिर छोटी छोटी बातों पे इरिटेट हो सकता है, तो क्या ही आउटपुट निकलेगी, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो आप भी अपनी तैयारी में क्या है, अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखिएगा, उससे एफिशिएंसी इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। Now 20,000 objects to more than 40 countries this return, right. तो इसमें से India ने पिछले 4 सालों में 400 स्मगल्ड आइटम्स को वापस ले लिया। तो देखो रिटर्न कर देते हैं। अब ये कह रहा है कि यार रिटर्न तो देख मैंने करना ही है, अब ये प्रोवेनेंस वगैरह वाला भसड़ जो है ना ये हटाते हैं, ऐसा करते हैं एग्रीमेंट करते हैं, ठीक है। तो बहुत से कंट्रीज के साथ 25 से ज़्यादा ऐसे कंट्रीज हैं जिनकी एक्टिव ऐसी एग्रीमेंट यूएस के साथ साइन हो रखी है। इसमें आपको जानकर थोड़ी सी हैरानी हो सकती है, and I am telling you this क्योंकि ये एक पोटेंशियल एमसीक्यू बनता है। अफगानिस्तान के साथ इन्होंने सीपीए साइन किया हुआ है, India के साथ नहीं है। बताओ ये पोटेंशियल एमसीक्यू है। सीपीए आ गई न्यूज में, कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट। अब इसमें पहले कई कंट्रीज के साथ यूएस साइन कर चुका है, और इसमें सवाल ये बन सकता है कि India के साथ अभी होने वाली है, जिनके साथ हो चुकी है ये एग्रीमेंट उनमें से कौन से ये कंट्रीज नहीं है। उसमें अफगानिस्तान का नाम देखते ही आपको लगेगा ये तो कहाँ ही होगा, यहाँ पर तो तालिबान रूल है, इसको हटाते हैं, जबकि इसके साथ है, China के साथ है, Cambodia, Egypt, Egypt, Greece, Italy and Turkey, इनके साथ तो होना बनता ही है क्योंकि इनके भी काफी सारे, ये भी कल्चरली मतलब काफी रिच कंट्रीज, रिच सिविलाइजेशंस यहाँ पर पनपी थी, फ्लरिश की थी, राइट। तो इसलिए इनके साथ तो होना बनता ही है। जॉर्डन के साथ भी है, कंबोडिया के साथ भी है, एंड अफगानिस्तान China के साथ भी है। Now India will also be there, ठीक है। और आपका होमवर्क अगर थोड़ी क्यूरियोसिटी है तो बाकी टोटल 25 कंट्रीज आप सर्च कर सकते हैं and you can list them down, right. अब इनके साथ एग्रीमेंट्स में भी मैंने जैसे आपको बताया कि टाइमलाइन के बारे में नहीं बता रखा, लेकिन फिर भी इन एग्रीमेंट्स की वजह से रिटर्न प्रोसेस काफी ज्यादा स्मूथ और फास्ट हो जाता है, और हम भी उम्मीद कर रहे हैं कि हमें भी इस कॉन्टेक्स्ट में फायदा होगा। प्रीलिम्स एंड एसीआईओ, इसमें आपके सामने ये क्वेश्चन आ सकता है। यार देखो एसीआईओ को ना बार बार मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ कि यार कि UPSC एस्पिरेंट्स ये गलती मत करना। मैंने ना एक गलती की थी आपके साथ ना, एक कन्फेशन करता हूँ आज। अ, 2018 में ना ऐसा था कि Punjab PCS and UPSC IAS they were very close to each other, कि जैसे उस टाइम पे UPSC IAS 2018 में as far as I can remember it was on third June या थर्टींथ जून, कुछ ऐसा कुछ ऐसी डेट थी। And Punjab PCS was conducted on April 2018। तो उसमें मेरे साथ के काफ़ी सारे बच्चे, ठीक है, जो जिन्होंने मेरे साथ कोचिंग स्टार्ट की थी, राइट, मेरे क्लासमेट्स, एक मेरे इधर बैठता था, एक इधर बैठती थी, इन्होंने पेपर दे दिया और भर दिया पंजाब पीसीएस का। मुझे लगा कि शायद पंजाबी तो मुझे इतनी रिवाइज करनी पड़ेगी तो मैं क्या करूंगा, I should focus on UPSC, और मैंने फॉर्म नहीं भरा, राइट। तो पता लगा कि जितने ये लोग थे इधर इधर बैठने वाले, इनका भी प्री नहीं हुआ था उस टाइम पर, लेकिन पंजाब पीसीएस का प्री इनका निकल गया। And at the end of the day मेरी आधी क्लास पंजाब पीसीएस क्लियर करके बैठी है, जिसमें से one of my friend Dilpreet Singh, ठीक है, उनका पीसीएस तब क्लियर हो गया, ही बिकेम तहसीलदार क्लास 1 फर्स्ट। उसके बाद वो मोटिवेशन बढ़ गई उनको, ठीक है, सरकारी नौकरी आ गई, स्ट्रांग हो गए, अब साथ साथ तैयारी करते जा रहे हैं। सेकेंड टाइम उन्होंने फिर से पीसीएस दिया पंजाब का, उसमें ही बिकेम पीसीएस एग्जीक्यूटिव, और थोड़ी ही देर के बाद उनको वो मोटिवेशन क्योंकि थी तो ही वॉज क्वाइट मोटिवेटेड और उनका मोमेंटम बना रहा। तो अल्टीमेटली रिसेंट कंडक्ट हुए अभी एग्जाम में, आई थिंक इट वाज 2021 का एग्जाम, यस UPSC का, उसमें आईपीएस बन गए, ठीक है। तो वही बात है यार कि कई बार ना हमें नहीं पता होता कि एक एग्जाम किस तरीके से हमारी जिंदगी परिवर्तित कर सकता है, राइट। तो उनकी अगर बात सुने ना तो वो कहते हैं कि वो जो पीसीएस वाली चीज़ ने उनको बूस्ट दिया, उनके कॉन्फिडेंस को, उस कॉन्फिडेंस की वजह से वो अपना आईएएस क्लियर कर पाए एंड आईपीएस बन गए, ठीक है। अगर सिमिलर चीज़ इधर हुई होती, राइट, तो फिर आप Indian Express कोई और पढ़ा रहा होता आपको, ठीक है। तो इसलिए पॉइंट सिर्फ इतना ही है कि प्लीज़ फॉर्म भरिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि इसकी तैयारी बहुत अलग है, बिल्कुल ही अलग है कि one is Greek and other is Sanskrit, ऐसा नहीं है, हो जाएगा, ठीक है। क्या आंसर है इसका, किसके साथ हम साइन कर रहे हैं? ऑब्वियसली यूएसए के साथ, ठीक है। इस, ऐसे क्वेश्चन आएंगे एसीआईओ में पक्का आएंगे, और UPSC में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है।
कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट के कॉन्टेक्स्ट में यूएस एंड India के कॉन्टेक्स्ट में आपको तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं and you have to identify the correct ones. ठीक है, फर्स्ट स्टेटमेंट कह रही है कि once it comes into effect, instead of India having to prove that the item in question belongs to it, US will automatically offer it for return. Now see, ये क्वेश्चन ना अब बड़ा आसान लगेगा, ये स्टेटमेंट आपको बहुत आसान लगेगी कि it is true because you have understood and read about cultural property agreement. ठीक है, सो इन दैट कॉन्टेक्स्ट पढ़ा हुआ है तो इसलिए आसान लगेगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ा होता तो आपको लगता कि यार ये कैसा हो सकता है कि इसके इफेक्ट होने के बाद India को बिना प्रूफ किए ये यूएस वापस कर देगा, इसमें कुछ ग्लिच लग रहा है, तो आप गलत इसको मार्क कर सकते थे as false, but this is true और हमने इसको पढ़ लिया है। ठीक है, इसमें देखो होगा क्या, आपको भी हजम नहीं हो रही जिन लोगों को बात, उनको थोड़ा और एक्सप्लेन कर देता हूँ। इस एग्रीमेंट के आने के बाद यूएस की ही एजेंसीज और उनके इंस्टीट्यूशंस किसी भी ऐसे स्मगल्ड गुड की आइडेंटिफिकेशन करेंगे, ठीक है, उसकी स्टडी करेंगे, उसको जो भी पकड़ा गया ना ऐसा सामान, उसको स्टडी और उसकी आइडेंटिफिकेशन करेंगे, और ये वो लोग, उनका काम होगा कि आइडेंटिफाई करना कि किस कंट्री से स्मगल होके आया है। जैसे ही उनको पता लगा उन्होंने ऑफर कर देना, ये चीज हो रही है यहाँ पे। ठीक है, तो this is true. Second is Archaeological Survey of India will be the nodal agency to oversee the returns of such cultural properties coming back to India. Yes, Archaeological Survey of India ये नोडल एजेंसी रहेगी क्योंकि ये कस्टोडियन ऑफ एंटिक्विटीज है। अभी इसका रोल और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड बर्डन काफी ज्यादा है। एग्रीमेंट के बाद बर्डन कम हो जाएगा लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर भी रहेगी, स्मूथ हो जाएगा पूरा प्रोसेस, लेकिन इंपॉर्टेंट रोल इसका फिर भी रहेगा। India is using the cultural property agreement with European Union as a template for agreement with US. इस स्टेटमेंट का मतलब है कि India की ऑलरेडी यूरोपियन यूनियन के साथ एक एग्रीमेंट साइंड है और उसको हम एक टेम्पलेट की तरह यूज कर रहे हैं यूएस के साथ इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट के लिए। तो ये गलत है स्टेटमेंट क्योंकि यूरोपियन यूनियन के साथ हमारी ऐसी कोई एग्रीमेंट नहीं है। इनफैक्ट यूएस के साथ जो हमारी ये एग्रीमेंट बनेगी, सिमिलर एग्रीमेंट हम टेम्पलेट की तरह बाकी कंट्रीज के साथ यूज करेंगे। आई होप ये चीज आपको क्लियर हो चुकी है कि यूएस के साथ एग्रीमेंट जो हमारी बनी है, this will be used as template for other countries, not this way जो स्टेटमेंट में बताया गया है। तो फर्स्ट ट्रू है, सेकंड ट्रू है, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी बन गया। ठीक है, चलो अब बच्चों वाली हरकतें हो ही रही हैं। ठीक है, यूएस और China की बच्चों वाली हरकतें हमने देख ली कि कैसे नाइन डैश लाइन को आपस में भसड़ मचाते हैं। तो अब फिनलैंड को भी देख लेते हैं, यहाँ पर भी कुछ बड़ी बचकानी हरकत अब रशिया कर रहा है। ठीक है, पुतिन जी, पुतिन जी ने फिनलैंड को कहा कि भाई नेटो ना ज्वाइन करी, हश्न अच्छा नहीं होगा। फिनलैंड ने कहा कि तेरे से वैसे ही पूरी दुनिया इतनी खफा है और यूक्रेन में तूने इतने पटाखे फोड़े हैं कि तू कर ले जो करना है, मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ठीक है, क्योंकि फिनलैंड को कहीं ना कहीं पता था कि टेरिटोरियल इंक्रोचमेंट यूक्रेन में कर दिया अब तो क्या ही करेगा, और नेटो में आ गया। उसके बाद नेटो का सीधा सीधा फंडा है कि भाई गरारी है। ठीक है, पंजाबी में कहते हैं कि गरारी है, गरारी मतलब कि बस करना है तो करना है। इसका मतलब यह है कि फिनलैंड नेटो का पार्ट है, नेटो के ऊपर अगर किसी ने अटैक किया, किसी एक कंट्री के ऊपर भी अटैक हुआ, इसका मतलब सारे कंट्रीज के, के साथ आपने वॉर वेज कर दी है, अब सारे मिलकर आपको मजा चखाएंगे। फिनलैंड को पता लग गया नेटो में आ गया हूँ, कहते कर ले जो करना है अब। तो रशिया को भी पता है कि यार नेटो में तो आ गया ही है, ठीक है, यूक्रेन तो नहीं था, अब यहाँ पर क्या करें। तो इनडायरेक्टली फिनलैंड की नाक में दम करने का इसने एक तरीका ढूंढा, ठीक है। वो होते नहीं बचकानी बातें कभी कभी कि किसी की वाटर बॉटल में कुछ डाल दिया या किसी के बैग में आपने पानी फेंक दिया, कुछ ऐसी बचकानी चीज़ें। तो रशिया ने क्या किया, रशिया ने कहा कि फिनलैंड को जवाब तो देना है, इसने उल्लंघन किया। फिनलैंड ने कहीं ना कहीं मेरे इशारों का या मेरी बात मानने से कहीं ना कहीं एक उल्लंघन किया, तो इसको एक बार जवाब तो देना बनता है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बहुत सारे जो मिडल ईस्ट क्राइसिस के बाद, ये मिडल ईस्ट क्राइसिस तब से, अभी की बात नहीं कर रहा, अभी भी खैर क्राइसिस तो अभी भी हैं, बट जब अरब स्प्रिंग हुआ था तब से क्या हुआ था कि बहुत सारे लोग वहाँ से डिस्प्लेस हो गए थे मिडल ईस्ट से। सीरिया की बात करें, इराक की बात करें, Tunisia and many other regions, तो वहाँ से माइग्रेट करके ये अलग अलग जगहों पर असाइलम सीक कर रहे थे। तो अब बहुत से लोग रशिया में आ जाते थे। अब ये रशियंस क्या कर रहे हैं कि इनको पूरा रशिया क्रॉस करवा के कह रहे हैं यार ये फिनलैंड बड़ा प्यारा कंट्री है, ये कर लेगा तुम्हें एक्सेप्ट, यहाँ चले जाओ, ठीक है। और फिनलैंड कह रहा है कि ओ भाई ये क्या हो गया। तो यहाँ पर देखो वेस्टर्न कंट्रीज की ना यहाँ पर कहीं ना कहीं ना हिपोक्रेसी दिखती है। अदरवाइज ये दिखाएंगे कि हम तो बड़े ह्यूमैनिटेरियन हैं, ठीक है, ह्यूमैनिटेरियन एड फलाना ढमकाना, लेकिन इनके कलेश की वजह से जो मिडल ईस्ट के लोग इतने सारे डिस्प्लेस हो चुके हैं, उनको जब असाइलम देने की बात आती है तो इनको मौत आती है, ठीक है। कैसे, ये देखो, ये कह रहे हैं कि according to official stats more than 900 migrants have arrived in Finland since August. अगस्त से लेकर अब तक 900 माइग्रेंट्स यहाँ पर आ गए हैं एंड इनका पारा चढ़ गया फिनलैंड, फिनिश लोगों का, ठीक है। India में 900 बच्चे, मुझे लगता है जैसे जैसे हम बात कर रहे हैं 900 kids might have already been born and by the time we start our ACIO batch tomorrow, उस टाइम तक हो सकता है कि 900 माइग्रेंट्स ये नेपाल, भूटान, मतलब वहां पे तो खैर रिस्ट्रिक्शन भी नहीं है, बांग्लादेश से भी ये आ गए होंगे अब तक, ठीक है। लेकिन इनको कितनी तकलीफ हो रही है, तो सो कॉल्ड वेस्टर्न वर्ल्ड जिसने हमेशा white man superiority, white man burden इसकी बात की है, तो इनको कितनी तकलीफ हो रही है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि ये Syria, Yemen, Somalia, Iraq, Afghanistan से स्नीकर्स पहनकर <laughs> फिनलैंड में आ गए हैं, ये मेंशन किया गया है, ठीक है। ये मैंने अपनी मर्जी से चुटकुला सुनाने के लिए ऐड नहीं किया गया, रिपोर्ट्स बता रही हैं कि स्नीकर्स पहन के फिनलैंड आ गए हैं, इससे परेशानी हो रही है इन्हें। ये कह रहे हैं कि देखो स्नीकर्स पहनकर, दिस इज लाइक सेइंग कि यार चप्पल पहनकर पत्नी टॉप पहुंच गया या लद्दाख चला गया चप्पल पहनकर, राइट। तो स्नीकर्स पहनकर फिनलैंड के हार्श विंटर कंडीशंस में आ रहे हैं, बहुत से लोग साइकिल चलाते हुए पहुंच गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि Russian border authorities they are letting people do this, they are letting these people do this, क्योंकि अपने यहाँ असाइलम नहीं दे रहे और हमें तंग करने के लिए वो यहाँ पर भेज रहे हैं, ठीक है। अब इस चीज को रशिया और उसका एक एलाय है बेलारूस, ठीक है, ये कहते हैं कि ये लोग ना हाइब्रिड वॉरफेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं। हाइब्रिड वॉरफेयर का मतलब होता है कि अब समय ऐसा आ गया कि कई, देखो एक तो नेटो अलायंस है, ठीक है, इनके पास न्यूक्लियर पावर है। अगर नेटो एज एन एंटिटी को हम कलेक्टिवली देखेंगे तो yes they have nuclear arsenal, right, क्योंकि ये पूरा का पूरा nuclear arsenal US, UK, France इनके पास है, तो अगर कुछ गड़बड़ होती है तो ये अटैक कर सकते हैं। तो जो कन्वेंशनल वॉरफेयर है जो वर्ल्ड वॉर्स के समय पर हमें नजर आया था, उस तरह की कन्फ्रंटेशन की अब पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन लड़ना तो फिर भी है, तो लड़ने के नए नए हथकंडे यहाँ पर यूज किए जाते हैं। तो वेस्टर्न वर्ल्ड इंक्लूडिंग फिनलैंड ये योर रशिया और बेलारूस के ऊपर ये इल्जाम लगाते हैं कि बहुत से जैसे ये असाइलम सीकर्स होते हैं इनको ना प्यादों की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है just to destabilise western democracies. बंदा इनसे पूछे कि ये बेचारे लोग, आपने इन कंट्रीज को डीस्टेबलाइज कर दिया, ठीक है, Middle East and very very other, मतलब हल्की स्टेटमेंट है वैसे तो, एनालाइज करोगे इसका बहुत डेप्थ में तो कुछ और भी चीज़ें निकल के आएंगी, बट ओवरली आप देखो कि आपको अपनी डेमोक्रेसी पर इतना अभिमान है, आपकी डेमोक्रेसी इतनी वीक है कि 900 इमिग्रेंट्स अगर आ गए तो आपकी डेमोक्रेसी डिस्टेबलाइज हो जाएगी। जवाब है टू सम एक्सटेंट यस, इनकी डेमोक्रेसी इतनी भी कहीं ना कहीं है। रीज़न बीइंग कि देखो यार, जब ऐसी इमिग्रेशन होती है ना तो इन कंट्रीज़ की इतनी पॉपुलेशन ही नहीं है, तो इनको 800-900 लोगों से काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। और अगर एक बार ये बात आउट हो गई कि ये लोग असाइलम दे रहे हैं रिफ्यूजीज़ को, तो फिर सारे रिफ्यूजीज़ जो अभी इधर उधर दूसरे कंट्रीज़ में कोशिश कर रहे थे वो कहेंगे कि हाँ फिनलैंड में जा सकते हैं, इधर आ जाओ। क्योंकि हमने ये देखा फ्रांस में, आप में से बहुत से लोग शायद तब इतने एक्टिव नहीं होंगे, लेकिन 2015 में एंड 16 में फ्रांस ने ऐसे फ्रांस ने ऐसे अपने बाजुएं खोल दी, कहा कि जो भी आना चाहता है हमारे कंट्री में आ जाए। तो एक रश ऑफ इमिग्रेशन स्टार्ट हुई थी मिडल ईस्ट से इनटू फ्रांस, राइट। फ्रांस में जब ये रश हुआ तो इसमें से ज़्यादातर पॉपुलेशन जो फ्रांस में आई वो थी इस्लामिक पॉपुलेशन। फ्रांस में ऑलरेडी रहने वाली पॉपुलेशन वाज क्रिश्चियन पॉपुलेशन, और जब ये दोनों पॉपुलेशन एक साथ रही वहां पे आया कल्चरल क्लैश। तभी we could see controversies like burkini, सुना ये बुरकीनी, राइट, ये इस्लाम में बुरखा, इट इज देयर कल्चर, ठीक है, नथिंग रॉन्ग, उनका कल्चर है, फॉलो करते हैं। अब फ्रांस में कुछ बीचेस हैं and French, I don't think so that I need to tell you that what are French popular for, ठीक है, किसी को नहीं समझ रहा आ रहा तो बस हिंट दूंगा, इमरान हाशमी, ठीक है, तो समझ गए, राइट। तो French, these people are known for being indulging into Public display of affection you can say, right. तो इनको था कि हमारी बीच पे अगर आना है तो नंगे घूमो, ऐसे बुरखा नहीं पहनोगे, ठीक है। तो वहां पर जब इस्लामिक पॉपुलेशन आई, वो भी बीच पर घूमना चाहते थे, वो आते थे, तो उन्होंने बुरकिनी ये पहननी स्टार्ट कर दी। बुरकिनी बेसिकली इसके बीच में पहनी जा सकती है, आपकी पूरी बॉडी को कवर्ड रखती है, right. And it has certain material जो थोड़ा सा मतलब वाटरप्रूफ समथिंग लाइक दैट आप कह लो। लेकिन फ्रांस फ्रेंच पॉपुलेशन ये हजम नहीं कर पाई, ये कहते हैं कि बीच में बुरखा पहन के क्या कर रहे हो। तो इन्होंने बुरखा के ऊपर कई सारे बुरकिनी के ऊपर बैन लगाने की बात हो रही है और भी बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो जिसकी वजह से ऐसे सोशल इश्यूज उत्पन्न हो गए जो आज से पहले फ्रेंच सोसाइटी ने कभी देखे ही नहीं थे, और ये सोशल इश्यूज इनके इलेक्शंस का मुद्दा बन गए। अब जब इलेक्शंस होते हैं तो सभी का ध्यान रखना पड़ता है, राइट। तो इस वजह से अब वो मुद्दे बन रहे हैं जो पहले कभी मुद्दे थे नहीं, और जो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स फ्रांस के हैं उनको काफ़ी तकलीफ होनी स्टार्ट हो गई जब पॉलिटिशियन, देखो हर कंट्री का पॉलिटिशियन मैक्सिमम वोट लेने के लिए सबको खुश रखने की कोशिश करेगा, जिसमें कि मेजॉरिटी पॉपुलेशन थोड़ा दुखी भी हो सकती है, तो इसलिए एक डिस्टेबलाइजेशन महसूस की गई थी, ठीक है। Just telling you as an example कि फ्रांस में ऐसी चीज़ हुई थी, राइट। तो इन कंट्रीज का, फिनलैंड जैसे कंट्रीज का कहना है कि मॉस्को और उसके कुछ एलाइज हमेशा माइग्रेशन को वेपनाइज कर रहे हैं, ठीक है, कि माइग्रेशन की आड़ में हमारे कंट्रीज के अंदर वेजेस और हॉस्टिलिटी प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर इतने ही स्ट्रांग है, मतलब यहाँ पर बात वही है कि you should be strong enough कि इतना फर्क ना पड़े, जो भी इमिग्रेंट्स आ रहे हैं आप उनको अपॉर्चुनिटीज दो, उनको एजुकेट करो, ट्रेन करो, अपनी कंट्री का भी फायदा करवाओ कि आपका ह्यूमन रिसोर्स बढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ पर ना लोग नहीं रहते इन कंट्रीज में। स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, इधर पॉपुलेशन ना बराबर है, ठीक है। जैसे आप स्विट्जरलैंड जाओगे ना तो वहां पर Switzerland is very similar to Himachal, ज़्यादा फर्क नहीं है। फर्क कहाँ पे है, उनकी सड़कें मक्खन है, ठीक है, उनके जो टनल्स बने हुए हैं दे आर आउटस्टैंडिंग, राइट। अगर हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम कर लेना तो Himachal is actually in fact it would be more beautiful, right. और बहुत से ऐसे विलेजेस आते हैं बीच में स्विट्जरलैंड में, लेकिन दूर दूर तक आपको बंदा ही नहीं दिखेगा, जबकि India में ऐसा है नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर बंदे नहीं रहते तो ये माइग्रेशन से बेनिफिट ले सकते हैं, विन विन सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, बट इनसिक्योर यहाँ पर फील कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मामला था। अब आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से फिनलैंड, क्योंकि इसने नेटो भी ज्वाइन किया है, न्यूज में भी रहा है, and due to many reasons ये न्यूज में रहा था, जिसको हमने कवर किया हुआ है from time to time. Finlandization, this process was also discussed in one of our lectures, right. तो यहां पर फिनलैंड की ज्योग्राफिकल लोकेशन को एक बार रिवाइज कर लेना, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आपसे सवाल, इसका आंसर बताओ सब जने। स्वीडन और फिनलैंड देख लो, Sweden, this is Sweden, this is Finland, right. इन दोनों को कौन सी वाटर बॉडी सेपरेट करती है, ठीक है, कौन सी वाटर बॉडी इनको सेपरेट करती है? Norwegian Sea, North Sea, Gulf of Bothnia, none of the above. Answer इसका है गल्फ ऑफ बोथनिया, ठीक है। क्यों मैं कह रहा हूं गल्फ ऑफ बोथनिया? क्योंकि ये पर्टिकुलर जो वाटर बॉडी है ना, ये स्वीडन और फिनलैंड के ऐसे बीच में आ रही है, ठीक है। तो नॉर्वेजियन सी तो यहाँ पर है, राइट, नॉर्थ सी यहाँ पर है, राइट। तो ये बॉडी जो है ये सेपरेट कर रही है, तो Gulf of Bothnia is the correct answer, right. तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, ठीक है। इसी के साथ साथ ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है, which of the following rivers forms a natural frontier between Sweden and Finland. अब पिछले क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में फर्क है, ठीक है। दो ये कंट्रीज ऐसे हैं, इनके बीच में कौन सी वाटर बॉडी आ रही है, very clear and evident from the map, right. लेकिन आपको पता है कि rivers they form natural frontiers as well between two countries, ठीक है। India और पाकिस्तान के भी कई जगहों पर जो बाउंड्री हमारी बन रखी है उसमें rivers they offer a natural frontier. That is why climate change जो है कहा जाता है कि टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स को भी बहुत ज्यादा एग्रीवेट कर सकते हैं। Why? Because because of climate change the course of these rivers it is going to change, and because बहुत से कंट्रीज एंड बहुत सी India की स्टेट्स में भी जो नेचुरल बॉर्डर, जो बॉर्डर्स हैं, they are based on natural frontiers, if they change तो टेरिटोरियल डिस्प्यूट होना स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे टॉर्नियो रिवर है जो एक नेचुरल फ्रंटियर बनती है बिटवीन स्वीडन एंड फिनलैंड। आप अगर देखना चाहते हैं इसको तो ये देखो, ये फिनलैंड है, ये स्वीडन है, एंड दिस दिस रिवर, ठीक है, ये देखो यहाँ से आ रही है और ये देखो यहाँ पर ये नेचुरल फ्रंटियर बना रही है दोनों के बीच, ठीक है। तो ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर दे दी। ऐसा question you can expect in prelims as well as ACIO exam where I am going to teach general studies, complete general studies, ठीक है। अब ये आर्टिकल, ये आर्टिकल है आपका सेल्फ स्टडी आर्टिकल, लेकिन इस आर्टिकल के बेसिस पे let us try to solve an MCQ, ठीक है। इस एमसीक्यू को सॉल्व करते हैं जो कि थर्ड आई एंगल भी आपको दे रहा है। निमोनिया के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो निमोनिया से जुड़ी हुई तीन स्टेटमेंट्स आपके सामने यहां पर प्रस्तुत की गई हैं और आपने करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। स्टेटमेंट वन कह रही है कि pneumonia is caused by bacteria only, primarily the bacteria called as Streptococcus pneumoniae, Streptococcus pneumoniae, right. Second statement कह रही है कि three doses of primary vaccine, that is pneumococcal conjugate vaccine, these are recommended to prevent pneumonia. और थर्ड स्टेटमेंट कह रही है कि together the Democratic Republic of Congo, Ethiopia, India, Nigeria, Pakistan, they account for more than half of all the deaths due to pneumonia among children under five. Children under five, ये फाइव है यहाँ पे, ठीक है। These are the three statements जो आपको दे रखी हैं। क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट लगेगा, ठीक है, क्वेश्चन डिफिकल्ट आपको लग सकता है क्योंकि स्टेटमेंट्स जो हैं ये हैवी स्टेटमेंट्स हैं। और अगर UPSC एग्जाम में आप इमेजिन करो खुद को उस दिन में शीट्स डिस्ट्रीब्यूट हो गई हैं, ठीक है, और आप वही ट्राई करोगे ऐसे करके देखने की कि क्या है, कोई क्वेश्चन एक पहले ही पता लग जाए, देखते ही आंसर मार्क कर दूंगा, बट ऐसा करना मत, आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं, ठीक है, ऐसा मत करना। तो उसके बाद पहले ही पेज पे जब ऐसा क्वेश्चन देखोगे तो एक बम, ठीक है, you will have a palpitation in your chest, right. एक हॉल पढ़ना, पंजाबी में कहते हैं हॉल पाएगा तुहानू, राइट, एक हॉल आएगा, It feels like a free fall, right. तो डर लगता है, लेकिन इसको हैंडल किया जा सकता है। पहली स्टेटमेंट देखो यहाँ पे गलत है। निमोनिया uh, सिर्फ बैक्टीरिया की वजह से नहीं होता, एक प्रोमिनेंट कॉज बैक्टीरिया डेफिनेटली है, एंड बैक्टीरियाज में इवन इस एंटिटी का नाम ये भी बैक्टीरिया ही है, Streptococcus pneumoniae is also a bacteria, and ज्यादातर निमोनिया के केसेस इसकी वजह से होते हैं। लेकिन निमोनिया हैज मल्टीपल रीजंस जिसकी वजह से हो सकता है। वायरल एंड फंगल इन्फेक्शन से भी निमोनिया हो सकता है, जैसे कि adenovirus and influenza virus. It even this these viruses these viruses और वायरी आई डोंट नो, चलो ये वायरस की वजह से आपको निमोनिया हो सकता है, ठीक है। तो सिर्फ बैक्टीरिया ही ओनली कॉज नहीं है। अगर बैक्टीरिया से निमोनिया किसी को हो रहा है तो बैक्टीरियल निमोनिया को ट्रीट करने के लिए तीन डोजेस लगेंगी। प्राइमरी वैक्सीन, ठीक है, three three doses of primary vaccine, that is pneumococcal conjugate vaccine, right. ये बैक्टीरिया द्वारा कॉज किए गए निमोनिया को उसको टैकल कर सकता है, ठीक है। और पूरी दुनिया में Democratic Republic of Congo, Ethiopia, India, Nigeria, Pakistan, ये एक्चुअली पूरी निमोनिया द्वारा कॉज की गई डिजीज का आधा बर्डन इन्हीं कंट्रीज के ऊपर है, ठीक है। आपका होमवर्क इन कंट्रीज को, इंडिया पाकिस्तान तो पता है, बाकी कंट्रीज को एक बार मैप में लोकेट कीजिए। तो टू स्टेटमेंट्स करेक्ट, आंसर क्या बन गया ऑप्शन बी, ठीक है। तो आने वाले समय में हम और एमसीक्यूज को सॉल्व करते रहेंगे। मेरी कोशिश यही रहेगी कि ये सीरीज UPSC IAS एस्पिरेंट्स को तो हेल्प कर ही रही है, लेकिन इसी के साथ साथ और कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं जहां पर current affairs एक बहुत डोमिनेंट रोल प्ले करते हैं। They can make or break your exam. मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये सीरीज किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की चाहे आप तैयारी कर रहे हो उसमें आपको मैक्सिमम बेनिफिट जरूर दे। हैविंग सेड दैट, इस सेशन को यहां पर वाइंड अप करते हैं and to enrol in any course and to get highest discount that you want to avail, CSLIVE code का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। All the best friends, thank you so much. और गुरु नानक जयंती की एक बार फिर से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं।